दोस्तों, आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं mAadhaar application से Aadhar card kaise download kare. दोस्तों, mAadhaar application से Aadhar card download करना बहुत ज़्यादा आसान है। इस video में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप mAadhaar application से अपना Aadhar card download कर सकते हैं या किसी का भी Aadhar card आप कैसे download कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप own digital YouTube channel पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नया टॉपिक पे वीडियो पोस्ट करूंगा तो आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, गूगल प्ले स्टोर में आप सर्च कर सकते हैं mAadhaar, ये वाला एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन की अगर download की बात करें तो आप देख सकते हैं पाँच करोड़ से भी ज़्यादा लोगों ने download किया है, थ्री पॉइंट एट का रेटिंग है। तो दोस्तों, ये एप्लीकेशन आप आसानी से download कर लीजिएगा। उसके बाद ओपन बटन पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे फर्स्ट टाइम परमिशन मांगेगा, तो यहाँ पे दोस्तों आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद यहाँ पर देखिए दोस्तों, आपको ढेर सारा इसमें ऑप्शन मिलता है, जैसे डैशबोर्ड सर्विस, माई आधार, इसके अलावा एनरोलमेंट सेंटर लोकेटर, इसके अलावा स्टेटस डैशबोर्ड, साथ में आप देख सकते हैं और भी काफ़ी आपको ऑप्शन मिल जाता है। अब आप सिंपली यहाँ पे गेट स्टार्टेड के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक कंसेंट आएगा, तो आप इसको स्क्रॉल करके पढ़ सकते हैं और उसके बाद I consent पे क्लिक कर दीजिएगा। अब आपके सामने एक नया ऑप्शन खुल करके आ जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको इंग्लिश लैंग्वेज में कंटिन्यू करने के लिए कहा जाएगा, तो आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक कीजिएगा। तो यहाँ पर आपको बोल रहा है कि इंटर मोबाइल नंबर। अब आप यहाँ पे एक मोबाइल नंबर इंटर कीजिएगा और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कीजिएगा। तो आपका उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा और ओटीपी आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ओटीपी आ गया है। करने के बाद सबमिट बटन पर हमने क्लिक कर दिया है। उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जा रहा है। अभी देखिए mAadhaar application से आप Aadhar card download कर सकते हैं, साथ में आप Aadhar card का पीवीसी कार्ड ऑर्डर कर सकते हैं, आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं, Aadhar card में वेरीफाई कर सकते हैं, ईमेल, मोबाइल, साथ में दोस्तों आप यहाँ पे पेपरलेस ई के वाई सी भी कर सकते हैं। तो इस video में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे mAadhaar application से Aadhar card download कर सकते हैं। तो आपको सिंपली download aadhar के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। Aadhar card download करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिलता है, पहला रेगुलर आधार, दूसरा मास्केड आधार। तो आप मास्केड आधार अगर, अ, download करना चाहते हैं तो उसमें आपका मास्क किया हुआ रहेगा आधार नंबर, तो हम रेगुलर आधार के ऑप्शन पे जाएंगे। अब आप आधार नंबर से भी Aadhar card download कर सकते हैं, वर्चुअल आईडी यानी वीआईडी नंबर से भी Aadhar card download कर सकते हैं और एनरोलमेंट आईडी नंबर से भी आप download कर सकते हैं। तो आधार नंबर पे हम सिंपली क्लिक करेंगे। अब ऊपर में आधार नंबर आपको मांगा जाएगा, ये कैप्चा कोड आपको फिल करना होगा और उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना होगा। आधार से लिंक्ड मोबाइल नंबर पर आपको ओटीपी जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पे आसानी से अपना Aadhar card download कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम Aadhaar number captcha code enter कर लेते हैं। इंटर कर लेने के बाद वेरीफाई बटन पे आप सिंपली कर दीजिएगा क्लिक। जैसे फ्रेंड्स आप वेरीफाई बटन पर यहाँ पे क्लिक करते हैं तो आपका Aadhar card download करने से पहले यहाँ पे देखिए आपको बता रहा है कि आपका जो ई आधार होगा उसमें दोस्तों आप पीडीएफ में download कर पाएंगे और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड इंटर करना होगा Aadhar card का, तभी ओपन होगा। तो यहाँ पर देखिए आपको बोल रहा है कि आपका जो नाम है, नाम का कैपिटल अक्षर में पहला चार अक्षर और जो आपका जन्म का वर्ष है वो आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। देखिए मैंने पासवर्ड भी इंटर कर लिया है। अब हम ओपन बटन पे सिंपली क्लिक कर देंगे तो हमारा जो Aadhar card होगा कुछ इस प्रकार से पीडीएफ ओपन हो जाएगा। फिर आप इसे आसानी से Share कर सकते हैं, प्रिंट आउट कर सकते हैं। तो इस video में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है कि mAadhaar application से आप नया Aadhar card kaise download कर सकते हैं। अगर आपको video पसंद आया तो video को Like करिए, दोस्तों के साथ Share करिए, चैनल पे नए हैं तो Subscribe कर लीजिए। हम मिलते हैं दोस्तों अगली video में। Thanks for watching.